अलो गाईज वेल्कुल टू माई चैनल आज हम बनाने वाले हैं आलू के रिंग यह बहुत ही क्रिस्पी है और हमें बहुत जादा समान की जरुवत भी नहीं है इन्हें बनाने के लिए सबसे पहले हमें किन किन सीजों की जरुवत है वो देख लेते हैं हमें चाहिए बारिक कटी हरी मिच और लाल मिच आप लाल मिच की जगर चिली से भी ले सकते हैं और अगर आप डालना चाहें तो बारिक काटकर हरा धनिया भी इसमें डाल सकते हैं एक बाव सूजी, सूजी बारिक होनी चाहिए, अगर आपके पाद सूजी मोटी है तो उसे मिक्सी में चला लें, इससे सूजी बारिक हो जाएगी नमा स्वादन स्वार, थोड़ी सी लाल मिच अब हम रैसिपी स्टार्ट करेंगे, लेकिन सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बैल आइकन को प्रैस कर ले जिससे मेरे आने वाली वीडियो की आपको जानकारी मिलती रहे तो चलते हैं, देखते हैं क्या है रैसिपी पैन में एक श्पून घी लेंगे और हरी मिर्च को भून लेंगे अगर आप लहसुन खाते हैं तो इसमें लहसुन का पेस भी डालकर भून ले अब हम इसे महां इन मुक्त और लामिश भी ढालेंगे। अब हम इस पाने के उबालाने पर इसमें सूजी आड़ कर देंगे और आरा फिंटे के लिए रख देंगे अब मीडियम साइज के आलू को कद्दू कस कर लेंगे हमाई सूजी भी फूल चुकी है एक बड़े परतम में इसे निकाल लेंगे अब आलू और सूजी में थोड़ा सा गरम मसाला चाट मसाला और कॉंस्रो मिलाकर एक डो मना लेंगे अब इसमें से थोड़ा सा पाट लेकर इसमें घी लगाकर हम बेलेंगे हमें ज्यादा पतला नहीं बेलना है अब हमें कटोरी से या कटर से इसे काट लेंगे और छोटी कटोरी से काट कर रिंग बना लेंगे हमारा ओईल भी गरम हो चुका है अब हम इसे तर लेंगे देखिए ये गोल्डन ब्राउन हो चुके है अब हम इन्हें निकाल लेंगे और सेकेंड बेच टैयार कर लेंगे जो हमारे चोटे सरकल बचे थे इन्हें खराब न करें या तो इन्हें ऐसे ही टल लें या अगर आप कुछ क्रीटिव सा बनाना चाहते हैं तो इससे smileys बना सकते हैं आँक बनाने के लिए आप स्ट्रॉ ले ले इस ट्रॉ से आइस बहुत इजी बन जाती हैं मेरे पास इस समय स्ट्रॉ नहीं है तो मैंने इसका एक substitute लिया है और spoon से हम इसका मुँव बना लएंगे देखे smileys रेड़ी है इन्हें भी बनाने मिट कर दो से बड़ देखे पास व समय मुवड यदिंग यावक भी ह disciples कि लिए खंके लिए हमम हाफ फंक कॉ 80 जल कर वभी ह sorting मुश हैं आर्व हम a Thalia prevatta बनाने मुशने के बनाने इसका से लिए आड़ू इसकान पास को या हम इसका रभ्स्रॉ बनाने कि कंचे हैं से